हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है Android shikhe चैनल पर। आज की इस वीडियो में robo proxy safe and fast app के बारे में बताने वाला हूँ। यह एप्लीकेशन क्या है और इस ऐप को अपने फ़ोन में कैसे चला सकते हैं और इस एप्लीकेशन का आपके फ़ोन में क्या काम होने वाला है, सारा कुछ आज की इस वीडियो में आप सबको बताने वाला हूँ। उससे पहले अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। दोस्तों, यह जो एप्लीकेशन एक प्रॉक्सी एप्लीकेशन है जिसमें आपको ग्लोबली सर्वर देखने को मिल जाएगा। आप किसी भी कंट्री के सर्वर को वन टैप में कनेक्ट कर पाएंगे। तो इस ऐप को मैं पहले से डाउनलोड करके रखा हूं, तो एप्लीकेशन को आपके सामने ओपन कर लेता हूं। जैसे आप एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो ये एप्लीकेशन आपके फ़ोन में लोडिंग लेना स्टार्ट हो जाएगा। लोडिंग लेने के बाद यह एप्लीकेशन आपके फ़ोन में कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। अगर आप कोई डायरेक्ट सर्वर को कनेक्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको कनेक्ट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको टैप कर देना है। जैसे आप टैप करेंगे यहाँ पर कनेक्शन के लिए परमिशन मांगा जाएगा, आपको ओके कर देना है। ओके करते यहाँ पर आपका सर्वर कनेक्टिंग होना शुरू हो जाएगा। जैसे ये हंड्रेड परसेंट कंप्लीट होता है आपके फ़ोन में सर्वर कनेक्ट हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा सर्वर कनेक्ट हो चुका है और यहाँ पर आपको सर्वर का सारा डिटेल यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। अगर आप अपने सर्वर को चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको ऑटो चूज का ऑप्शन मिलेगा, इस पर टैप कर देना है। टैप करने के बाद यहाँ पर आपको अलग-अलग सर्वर देखने को मिल जाएगा। आप अपने हिसाब से यहाँ पर सर्वर को चेंज भी कर सकते हैं। अगर आप सर्वर के टाइम को बढ़ाना चाहते हैं तो आप यहाँ पर एड टाइम पर क्लिक करके सर्वर टाइम को भी बढ़ा सकते हैं। कॉर्नर में आपको यहाँ पर थ्री लाइन मिलेगा, जिसे आप थ्री लाइन पर क्लिक करेंगे यहाँ पर ऐप्स बाईपास सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा। इस पर क्लिक करके आप किस किस एप्लीकेशन में यहाँ पर vpn को यूज करना चाहते हैं आप अपने हिसाब से यहाँ पर सेटिंग कर सकते हैं। उसी तरीके से यहाँ पर आपको लैंग्वेज, शेयर, प्राइवेसी पॉलिसी और फीडबैक इस ऐप का देखने को मिल जाता है। सर्वर को डिस्कनेक्ट करना चाहेंगे तो आप यहाँ डिस्कनेक्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आप सर्वर को डिस्कनेक्ट भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप robo proxy App को अपने फ़ोन में चला सकते हैं। तो अब दोस्तों बात कर लेते हैं इस एप्लीकेशन का आपके फ़ोन में क्या काम है। तो दोस्तों इस ऐप की मदद से आप अपने इंटरनेट स्पीड को फास्ट कर पाएंगे और कोई भी एप्लीकेशन या वेबसाइट आपके कंट्री में बैन हो चुका है तो उसे आप इस ऐप की मदद से अनलॉक करके यूज कर सकते हैं। और कोई भी गेम खेलते हैं पिंग अधिक रहता है तो इस ऐप से आप पिंग को भी लो कर पाएंगे। अगर अभी भी इस एप्लीकेशन रिलेटेड आपको कोई दिक्कत रहता है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं।